ज़्यादा प्लेयर्स का ऊपर नीचे हो सकता है, ग्यारह से ज़्यादा खिलाड़ी खेलेंगे, प्रॉपर क्रिकेट नहीं होगा, इसके रिकॉर्ड्स कहीं ऐड नहीं होते आईसीसी के उसमें, तो ये सब एक मतलब प्रैक्टिस गेम की तरह है। तो प्लीज़ इसमें जीएल पे फोकस करें, ग्रैंड लीग्स पे फोकस करें, ठीक है। एसएल ना खेलें, मैं खुद नहीं खेलूँगा, हालांकि मैं आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर्स बता दूंगा, जो लोग रिस्क लेना अच्छा समझते हैं वो लोग जा सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। देखो जॉनी बेस्टो को मैंने लिया हुआ है यहाँ पे, हालांकि फॉर्म उतना अच्छा नहीं, बट मैं मान के चल रहा हूँ टू डाउन बल्लेबाजी करेंगे, अच्छा स्कोरिंग कर सकते हैं, काफ़ी टाइम से बल्ले से रन नहीं आया तो। उसके बाद जॉस बटलर यहाँ ओपन करते हैं, प्लस अपनी टीम से कीपिंग करेंगे, टी ट्वेंटी के एक बेहतरीन बल्लेबाज है, कैप्टन वाइस कैप्टनसी की भी अच्छे ऑप्शन, because keeping भी करेंगे। आप यहाँ ऋषभ पंत को भी ले सकते हो, ये भी एक बेहतरीन बल्लेबाज हैं। हालांकि वार्म अप गेम में इन पे मैं क्यों बोल रहा हूँ भरोसा करने, क्योंकि देखो यहाँ पर चाहे रोहित शर्मा विराट कोहली अपने आप को रेस्ट दे दे, लेकिन ऋषभ पंत को ये लोग मौका देंगे क्योंकि यंगस्टर हैं, ठीक है। तो यंगस्टर को कोशिश करना ज़्यादा लेने की, बट मेरी टीम में ये फिट नहीं बैठे हैं। जीएल में आप इनको कप्तान भी बना सकते हैं, अगर ईशान किशन को मौका मिले तो इनको भी आप लोग ट्राई कर सकते हैं जीएल में खास करके, ठीक है। और जीएल ही खेलने की कोशिश करना। वैसे मैं एसएल की टीम बता रहा हूँ, लेकिन प्लीज़ इतना मत खेलना, मैं प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे बात करो, रोहित शर्मा को मुझे छोड़ना पड़ा है, अगर आप लेना चाहते हैं तो या तो आप जॉनी बेस्टो के जगह पे ले सकते हैं या तो आप कोहली के जगह पे ले सकते हैं। देखो आपको एक ना एक प्लेयर को छोड़ना पड़ेगा तभी आपकी टीम अच्छी बन पाएगी, ठीक है। मैंने रोहित शर्मा को छोड़ा, हालांकि रिसेंट फॉर्म स्ट्रगल कर रहे हैं, दुबई में आ, मतलब यहीं यूएई में ही इन्होंने क्रिकेट खेला है और यहाँ पर स्ट्रगल कर रहे थे, अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं किया इन्होंने आईपीएल में, तो इसलिए छोड़ा मैंने। बाकी विराट कोहली एक दमदार प्लेयर हो सकता है, विराट कोहली अपने आप को ड्रॉप कर, मतलब डिमोट कर लें, सूर्य कुमार यादव को प्रमोट करें या फिर अदर यंगस्टर को प्रमोट कर दें, ईशान किशन को प्रमोट कर दें। तो अगर ऐसा मुझे कुछ पता चलता है तो मैं इनकी जगह रोहित शर्मा को ही लूँगा, बट अभी के लिए तो अभी कुछ नहीं पता चला, मैं टॉस पे आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो टॉस के लिए टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसके अलावा विराट कोहली को लिया हुआ है, लोकेश राहुल आईपीएल काफ़ी अच्छी फॉर्म से गुजरे, ओपन कर सकते हैं। जेसन रॉय को आप लेना चाहें ले सकते हैं, जेसन रॉय अच्छा कर सकते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है और इंडियन टीम के अगेंस्ट ये परफॉर्म करते हैं। बट मैंने इनकी जगह पे थोड़ा सा डेविड मलान को लिया। ये थोड़ा सा स्टार्टिंग में अगर संभल गए, इन स्विंग और आउट स्विंग को अगर ये झेल गए तो ये अच्छा खासा कर सकते हैं। बट इंडियन टीम के पास मोहम्मद शमी है, भुवनेश्वर कुमार है जो स्टार्टिंग में आएंगे, जिनकी गेंदें अच्छी खासी लहराती हैं, इसके वजह से मैं इनको नहीं ले रहा हूँ। डेविड मलान थोड़े से मुझे कंसिस्टेंट लगते हैं, हालांकि जेसन रॉय अगर टिक जाएंगे तो फिर डेविड मलान के साथ बल्लेबाजी भी ना आए, तो ये चीज़ दिक्कत हो सकता है, तो थोड़ा रिस्क है इस। बट अब सेफ जाना है तो आप डेविड मलान को एक जगह पे सीधे सीधे जेसन रॉय को ले लेना, क्रेडिट का कोई इशू नहीं है। मैं डेविड मलान के साथ जा रहा हूँ, थोड़े कंसिस्टेंट प्लेयर हैं, टिक जाते हो तो अच्छा स्कोरिंग कर देते हैं। यान मॉर्गन बहुत बुरी फॉर्म से गुजर रहे हैं, सूर्य कुमार यादव को ट्राई कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको कहा प्रैक्टिस मैच है, यंगस्टर को चांस मिल सकता है, तो सूर्य कुमार यादव को आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप करना चाहें क्रेडिट मैनेज करने के लिए। सैम बिलिंग्स एक एवरेज खिलाड़ी रहेंगे। रविंद्र जडेजा बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग हर जगह से पॉइंट देंगे, आप इनसे चार ओवर चार ओवर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। विकेट टू विकेट गेंदबाजी करती है, ये इनकी स्ट्रेंथ है, बॉल ज़्यादा टर्न नहीं होती इनकी, लेकिन विकेट टू विकेट गेंदबाजी करने से इनको काफ़ी ज़्यादा इनकी लाइन लेंथ में जो है वो रहता है, और बल्लेबाज अगर थोड़ा सा भी मिस करता है तो डायरेक्ट विकेट जाता है, इसलिए मैं इनको लेके जा रहा हूँ। उसके बाद मोइन अली यहाँ पे मैंने नहीं लिया। देखो बॉलिंग के दो से तीन ओवर आप कह सकते हैं, ज़्यादा है नहीं, और सामने वाली टीम में, इंडियन टीम में इतने ज़्यादा लेफ्ट हैंडर है नहीं, ठीक है, तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा। और यहाँ पे बल्लेबाजी चेन्नई सुपर किंग्स की तरह ये वन डाउन या टू डाउन नहीं करेंगे, यहाँ पे ये मिडल ऑर्डर में आएंगे और पाँच छठे सातवें नंबर पे, इसलिए मैंने नहीं लिया। क्रिस वोक्स इनिशियल स्विंग अगर मिलेगी तो अच्छा खासा बॉलिंग कर सकते हैं और विकेट भी निकाल सकते हैं, कुछ रन्स भी बना सकते हैं, तो मैंने इनको लिया। चार ओवर पूरे करेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर है, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है। अगर यहाँ पे लिविंगस्टोन खेलते हैं इनकी जगह पे, आ, मतलब आ, वो और लिविंगस्टोन खेलते हैं तो मैं मोस्ट प्रोबेबली लिविंगस्टोन को ही लेके जाऊंगा, ठीक है, इनके जगह पे, क्योंकि लिविंगस्टोन के लिए दो अपनी टीम काफ़ी अच्छी, इनकी टीम काफ़ी दो हज़ार इक्कीस इनके लिए काफ़ी अच्छा गया। इनकी टीम आईपीएल में आपने देखा होगा काफ़ी ख़राब फॉर्म से जूझ रहे थे, लेकिन इंटरनेशनली काफ़ी अच्छा किया हुआ है इन्होंने, ठीक है। तो अगर ये खेलेंगे तो इनकी टीम इनको प्रमोट भी करेगी, यान मॉर्गन के ऊपर आएंगे मोस्ट प्रोबेबली, जॉनी बेस्टो के नीचे आ सकते हैं, और अगर जॉनी बेस्टो के ऊपर प्रमोशन हो जाएगा इनका तो फिर तो जॉनी बेस्टो के जगह पे ही हम इनको ले लेंगे, देन हम यहाँ पे कोहली रोहित शर्मा को भी लेके जा सकते हैं, ठीक है। तो बैटिंग पोजीशन आने दो और पता चलने दो कि ये खेल रहे हैं कि नहीं खेल रहे हैं। हार्दिक पांड्या को मैं नहीं ले रहा हूँ, हालांकि बैटिंग से हिट और मिस टाइप के प्लेयर है, बॉलिंग का कंफर्म नहीं है कि बॉलिंग डालेंगे कि नहीं, ठीक है। इसके अलावा आदिल रशीद एक अच्छे ऑप्शन स्पिनर है, अच्छे खासे विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन इंडियन जो है रोहित शर्मा को छोड़ दी जाए तो ऑलमोस्ट जो है विराट कोहली हो गए, के एल राहुल हो गए, सूर्य कुमार यादव हो गए, ईशान किशन हो गए अगर खेलेंगे तो, अदरवाइज़ नीचे जो आएंगे आ, मतलब फाइव डाउन ऋषभ पंत, ये ऑलमोस्ट स्पिनर को अच्छा खेलते हैं, इसलिए मैंने इनको नहीं लिया हुआ है। एक रोहित शर्मा को छोड़ दिया जाए तो बाकी आप लेना चाहे ले सकते हैं, एक विकेट टेकिंग बॉलर हैं अपनी टीम के लिए, मेन स्पिन की गेंदबाजी करेंगे। जसप्रीत बुमराह एक विकेट टेकिंग गेंदबाज है इंडियन टीम से, प्लस डेथ में गेंदबाजी करने आएंगे, एक विकेट मस्ट है पिक रहने वाले हैं। उसके बाद आर अश्विन एक एवरेज खिलाड़ी रहने वाले हैं। बी कुमार का फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा था T twenty international sorry IPL में, लेकिन इन्होंने रन्स उतने ज़्यादा नहीं दिए थे, तो उस उसके हिसाब से एक अच्छे प्लेयर हो सकते हैं, हो सकता है यहाँ पे विकेट निकाल लें। आ, लेकिन आ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, इनकी बॉल स्विंग बहुत ज़्यादा करती है, तो अगर इनिशियल स्विंग मिला तो विकेट निकाल सकते हो। तो ग्रैंड लीग में एक अच्छे पिक रहेंगे। स्मॉल लीग में फॉर्म की वजह से मैंने नहीं लिया है। मोहम्मद शमी एक विकेट टेकिंग नेचर के बॉलर हैं, चाहे फर्स्ट इनिंग हो या सेकंड इनिंग हो, इनको आप जरूर लीजिएगा। चाहे आप जसप्रीत बुमराह को छोड़ दो, बट इनको मत छोड़ना, ये विकेट टेकिंग बॉलर हैं, ठीक है। उसके अलावा क्रिस जॉर्डन को लिया हुआ है, थोड़े रन्स कर सकते हैं, प्लस डेथ में आएंगे अपनी टीम के लिए। अगर मेरे पास क्रेडिट रहता तो शायद से मैं इनके जगह पे यहाँ पे जेसन रॉय को ले लेता, बट मेरे पास क्रेडिट नहीं है। और आप इनके जगह पे शार्दुल ठाकुर को भी ले सकते हैं। शार्दुल ठाकुर का अभी जो आईपीएल सीजन काफ़ी बेहतर गया है, ब्रेक थ्रू दिलाने में काफ़ी मतलब सक्सेस है, प्लस इनकी इनके पास स्लोअर बॉल्स का और कटर्स का काफ़ी अच्छा वेरिएशंस है, जिसके बदौलत इनको मिडल ओवर्स में भी अच्छे खासे विकेट मिल जाते हैं। तो ये एक शार्दुल ठाकुर एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, बट मेरी टीम में फिट नहीं बैठ पाए हैं। स्मॉल लीग के लिए यहाँ से शार्दुल ठाकुर एंड यहाँ से अगर लिविंगस्टोन खेलते हैं तो, और यहाँ से जेसन रॉय, रोहित शर्मा अच्छे ऑप्शन है, और अगर ये दोनों खेलते हैं तो ये भी स्मॉल लीग में अच्छे ऑप्शन है, ठीक है, लेकिन खेलने के चांसेस कम। इसके बाद मार्क वुड एक विकेट टेकिंग बॉलर है, इनको हमेशा अंडर रेट किया जाता है, बट ये हर बार हर मैच में बहुत कम मैच आपको देखने मिलेगा कि विकेट ले जाते हैं, विकेट निकाल के जाते हैं, इसलिए मैंने इनको लिया हुआ है।
क्रिस जॉर्डन थोड़े रन बना सकते हैं, प्लस डेथ में आएंगे। टॉम कुरन अगर खेलेंगे, टाइमल मिल्स, ये दोनों डेथ में आते हैं बट खेलने के चांसेस कम है, खेलेंगे तो आप ट्राई कर सकते हैं, क्रेडिट भी आपका मैनेज हो जाएगा इन लोगों को ट्राई करेंगे तो। बाकी राहुल चहर चक्रवर्ती पे मैं इतना ज़्यादा भरोसा नहीं कर रहा हूँ अभी, हालांकि खासकर राहुल चहर, चहर पे। चक्रवर्ती को आप फिर भी ले सकते हैं, क्रेडिट मैनेज हो जाएगा, लेकिन मैंने नहीं लिया हुआ है, मैंने पेसर्स के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा दारमदार दिखाया है। तो मेरी टीम जो है कुछ इस प्रकार से है, जहाँ पे कप्तानी मैंने राहुल को दी हुई है, वाइस कप्तानी बटलर को दी है। मैं इनको रिवर्स भी कर सकता हूँ अकॉर्डिंग टू टॉस, जिसकी भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी। उसके अलावा आपके पास विराट कोहली और बेस्टो अच्छे ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के। अगर आपने यहाँ पे रोहित शर्मा को लिया तो आप उनको भी कर सकते हैं, बट मैं इन चारों में से किसी को करूँगा। अभी के लिए तो मैंने राहुल और बटलर को बटलर को किया हुआ है। According to toss, according to batting position, अगर विराट कोहली को चांस नहीं मिलेगा तो हम इनको हटाएंगे, रोहित शर्मा को लेंगे। डेविड मलान की जगह आप जेसन रॉय को ले सकते हैं सेफ जाने के लिए, ये आपकी चॉइस रहने वाली है। बेस्टो की जगह आप विराट कोहली की जगह आप लोग रोहित शर्मा को ले सकते हैं सेफ जाने के लिए, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी टीम में चेंज होगा, देखो डेविड मलान को as a captain as a vice captain try कर लेना है ग्रैंड लीग्स में। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, जरूर से जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। एक बार और वार्निंग दे दूं, ये Warm-up Match है, प्रैक्टिस गेम्स है। यहाँ पे कोई, यहाँ पे टीम ग्यारह खिलाड़ी के साथ नहीं खेलती है, बारह से तेरह खिलाड़ी के साथ खेलती है। इसमें अपने आप को कप्तान डिमोट कर लेते हैं, यंगस्टर को ज़्यादा मौका देते हैं, क्योंकि मेन मैचेज बाईस तारीख से स्टार्ट होंगे इन टीम्स के, तो ये लोग अपने मेन खिलाड़ी को ज़्यादा मौका इसलिए भी नहीं देते कहीं इंजर्ड ना हो जाए इतने बड़े टूर्नामेंट से पहले, ठीक है। तो ये चीज़ें इनके दिमाग में चलती है, तो इसलिए हो सकता है ये लोग यंगस्टर को ज़्यादा चांसेस दें, मेन इनके जो खिलाड़ी हैं वो ज़्यादा ना खेलें, ये भी चीज़ हो सकती है। तो जैसा भी मुझे कुछ पता चलता है मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूँगा। अगर ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी के साथ दोनों ही टीम की प्लेइंग इलेवन आ गई तो हम एसएल में खेलेंगे, अदरवाइज हम जीएल खेलेंगे। मैं क्लियर बोल रहा हूँ, मैं एसएल नहीं खेलूँगा उस टाइम पर और ना ही टीम दूंगा, ठीक है। तो बाकी टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको दे दूंगा। होप करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक जरूर करना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। फाइनल अपडेट्स के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।